नमस्कार, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। एक फरवरी को मोदी सरकार 2.0 ने आखिरी बजट सदन में पेश किया, जिसके बाद कृषि, शिक्षा और स्वास्थ्य के मुद्दे पर विपक्ष लगातार सरकार को घेरा जा रहा है। वहीं यूपी में सपा के साथ विपक्ष की अहम भूमिका निभाने वाला दल यानी राष्ट्रीय लोक दल किसानों के जमीनी मुद्दों पर मुखरता से सरकार पर प्रहार कर रहा है। पार्टी ने एमएसपी के लिए मुख्यमंत्री को पत्र भी लिखा है। इस मुद्दे पर टीम rld के राष्ट्रीय संयोजक Anupam Mishra ने प्राइम टीवी से खास बातचीत की है।
इस समय हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं टीम rld के राष्ट्रीय संयोजक Anupam Mishra जी। आइए इनसे बातचीत करते हैं। अनुपम जी, आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष जयंत चौधरी जी ने लगातार जो है अपनी मांगे किसानों के लिए उठाई हैं, मुख्यमंत्री को पत्र भी लिखा था गन्ना किसानों के लिए कि एमएसपी की बात हो गई, इन सारी चीज़ों पर लगातार पत्र लिख रहे हैं। तो अगर क्या कुछ सरकार की तरफ से किया जा रहा है किसानों के लिए, क्योंकि अभी बजट भी केंद्र सरकार ने अपना पेश किया गया है, अगर सरकार इस मुद्दे पे कुछ नहीं करती है तो आगे आपकी क्या रणनीति होगी?
देखिए, यदि हम अतीत में जाएं तो जब भी भारतीय जनता पार्टी चुनाव का समय आता है उस समय ये हमेशा घोषणा करते हैं किसानों के लिए, नौजवानों के लिए, गरीबों के लिए। लेकिन जो समस्या है वो ये है कि ये चुनाव के समय में तो जो सरकार है वो ध्यान देती है, वादे करते हैं, घोषणाएं करते हैं, लेकिन जैसे ही चुनाव हो जाते हैं भूल जाते हैं। अगर आप पिछले चुनाव की हम बात करें तो हम ये पाएंगे कि उस समय कहा था कि सरकार बनते ही चौदह दिन के अंदर किसानों का गन्ना मूल्य का जो भुगतान है वो शेष कर दिया जाएगा और जो रह गया होगा उसको ब्याज सहित अगर देरी होगी तो की जाएगी। लेकिन दुर्भाग्य का विषय है कि इतना समय बीत जाने के बाद भी सरकार के कान में जूं नहीं रेंग रहा है। वो किसान है, उन्हें फसल का जो पैसा मिलता है उससे वो दूसरी फसल रोपते हैं, उसी फसल पे उनका पूरा जीवन आश्रित होता है, उसी में वो अपने सामाजिक दायित्वों का निर्वहन करते हैं, उसी में वो परिवार भी पालते हैं और नई फसल बोते हैं। तो ये इस मुल्क के किसानों का दुर्भाग्य है कि जो देश कृषि प्रधान है वहाँ किसानों को अपनी बात कहने के लिए आंदोलन करना पड़े, किसानों को चीखना और चिल्लाना पड़े। अभी आप देखें तो अभी कल ही परसों की अखबार की खबर है कि बुंदेलखंड में, या मैंने अभी कहीं पढ़ा था अखबार में जल्दी ही, कि एक किसान है उसके ऊपर कर्ज बांदा का था, उनके ऊपर कर्ज था और ढाई लाख रुपए का कर्ज था और उनकी फसल को आवारा पशुओं ने इतना नुकसान पहुंचाया कि वो उसको समझ नहीं आया कि मैं कहाँ से इन जिम्मेदारियों का निर्वहन करूंगा। तो उसने घर आकर के अपने मफलर से ही फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। ये सब विषय हैं, सरकार को ध्यान देना चाहिए और ये सरकारें इसलिए बनती हैं। हम लोगों ने इसलिए मुख्यमंत्री के संज्ञान में ये विषय आए, इसलिए किसान संदेश अभियान चला रहे हैं, जिसमें उत्तर प्रदेश के विभिन्न जनपदों से खासकर गन्ना किसान अपनी मांगों को लेकर के मुख्यमंत्री को पत्र भेज रहे हैं। ऐसा कोई जनपद नहीं जहाँ से हज़ारों की संख्या में पत्र मुख्यमंत्री को ना मिले।
आपकी पार्टी किसानों की पार्टी कही जाती है, आपके पार्टी के संस्थापक संस्थापक जो हैं वो किसानों के मसीहा कहे जाते हैं। इधर देश ने एक बड़ा किसान आंदोलन भी देखा था जिसमें कई सारे किसान जो है सैकड़ों की संख्या में मारे भी जा चुके थे। उसके बाद से सरकार ने बिल वापस लिया और कई बड़े नेता जो है किसान नेता बन के उभर रहे हैं। तो rld जो है वो किस तरीके से किसानों के मुद्दे को आगे ले जा रही है, क्योंकि राकेश टिकैत लगातार किसानों की बात कर रहे हैं, अनशन पर बैठे हुए हैं और फील्ड में एक्टिव दिख रहे हैं।
नहीं, राकेश टिकैत जी तो देखिए वो शुरू से किसान आंदोलन से जुड़े रहे हैं, किसानों की समस्याओं से जुड़े रहे हैं और वो हम लोगों के साथ भी जुड़े हुए हैं। आपने खुद ही अपने पहले ही प्रश्न में उत्तर दे दिया कि चौधरी चरण सिंह जी जो इस पार्टी के संस्थापक रहे वो किसान मसीहा कहलाए। यहाँ मैं थोड़ी सी बात और ऐड करूँगा कि पूरे विश्व में एक चौधरी चरण सिंह जी ऐसे हैं जिन्हें किसान मसीहा होने का गौरव प्राप्त है और ये उन्हें कोई इधर उधर से नहीं, ये गौरव पूरे हिंदुस्तान के किसानों ने दिया। और मुझे खुशी इस बात की है कि जब आप कहते हैं कि आप किसानों के पार्टी हैं, अच्छी बात है। हम किसानों के लिए, हम नौजवानों के लिए भी सोचते हैं। हम समाज के हर उस वंचित तबके की लड़ाई rld लड़ती है जिसकी आवाज़ सरकारें नहीं सुनती हैं। तो ये आंदोलन किसानों को करना ना पड़े इस मुल्क के अंदर, इस पर ध्यान दिया जाना चाहिए, जिस पे हम लगातार बात करते भी आ रहे हैं। रही बात हितैषी होने में, तो मैं आपको पहले भी बोल चुका हूँ और अभी भी बोल रहा हूँ, इस मुल्क के अंदर सभी को किसानों के प्रति बहुत अधिक संवेदनशील होने की आवश्यकता है। उनकी परिस्थितियाँ और हालात देखते हुए आप देखिए, अगर कोई एक शर्ट बनाता है कंपनी तो उसका भाव वो तय करता है। विडंबना है कि किसान को अपनी फसल की उपज का भाव करने का आज तक अधिकार नहीं मिला। सरकारें तय करती हैं, उन्हें कैसे पता कि अगर मैं पूछ लूँ तो नीति नियंताओं को ये नहीं पता है कि बीघा और बिस्वा में कितना फ़र्क है, और वो हमारे अनाज का दाम तय करती हैं। तो इस पर तो एक बहुत बड़ी बहस ही नहीं, बहुत व्यापक रूप से कृषि नीति पर आमूल चूल परिवर्तन किए जाने की आवश्यकता है, जिस पर हम लोग काम कर भी रहे हैं। और अगर कभी इस देश के किसान ने ये मौका दिया कि चौधरी चरण सिंह जी के बाद दोबारा राष्ट्रीय लोकदल से कोई ऐसा मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री के पद पे पहुंचा, तो किसानों के हित में व्यापक आमूलचूल नीतिगत परिवर्तन किए जाएंगे। और मुझे लगता है उसके बाद इस मुल्क के अंदर किसानों को कभी आंदोलन या अपनी फसल की आवाज़ को उठाने के लिए कोई आंदोलन नहीं करना पड़ेगा।
आपके इस जवा-, जवाब से एक सवाल मेरे जहन में आया है। आपने कहा कि अगर किसानों ने चाहा rld से कोई मुख्यमंत्री पहुंचा, तो बहुत समय पहले की बात है, मुलायम सिंह यादव जब संस्थापक थे, मुखिया थे सपा के, तो उनकी वजह से चौधरी अजीत सिंह जी मुख्यमंत्री बनने से चूक गए थे। आज जयंत जी और अखिलेश जी एक नई साझेदारी कर रहे हैं, तो कितनी आगे तक यह साझेदारी जाएगी, क्योंकि आप तो उनके साथ जुड़े हुए हैं। इस स्थिति में मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री अगर बनना होगा विपक्ष का तो अखिलेश यादव बनेंगे।
नहीं, ये आपकी अभी हम लोग मुख्यमंत्री इस गठबंधन के साथ नहीं सोच रहे हैं। राजनीति में समीकरण है, बनते बिगड़ते रहते हैं। और मुलायम सिंह जी और अजीत सिंह जी के समय पर क्या हुआ और क्या उसमें वजह थी, उसमें हम जाना नहीं चाहते हैं, ना मुझे उसका कोई बहुत उस पर आइडिया है। लेकिन जयंत सिंह जी और अखिलेश यादव जी के साथ में एक अच्छा तारतम्य है। बातें और सैद्धांतिक और राजनीतिक रूप से काफ़ी सिमिलर हैं और दोनों में एक अच्छा आपसी समन्वय है राजनीतिक रूप से लेकर के। तो मुझे लगता है कि ये गठबंधन आगे तक जाना चाहिए और आगे तक जाएगा। हमारा अलायंस क्योंकि जनहित के मुद्दों पर है, तो जनहित के मुद्दे जब तक सामान्य रहेंगे और दोनों दल उस पर कदम ताल करते रहेंगे, ये गठबंधन बना रहेगा, ये अलायंस बना रहेगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये आगे तक जाएगा और आने वाले समय में उत्तर प्रदेश में सत्ता परिवर्तन का एक बड़ा कारण बनेगा।
इस समय एक रिपोर्ट जो है देश में उसने एक हंगामा खड़ा कर दिया गया, हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आपको पता होगा। उसके बाद जो देश के सबसे बड़े बिजनेसमैन हैं गौतम अडानी, लगातार उनके ग्रुप के शेयर गिरते जा रहे हैं और टॉप पंद्रह की लिस्ट से वो बाहर भी हो चुके हैं। सभी विपक्ष जो है इस पर सरकार से जवाबदेही चाहती है। गौतम अडानी के मुद्दे पे एसबीआई से अच्छा खासा कर्ज उनको मिला है। आज कांग्रेस ने भी इसी मुद्दे पे प्रदर्शन किया है। तो rld का रुख क्या है, rld क्या चाहती है?
नहीं, rld क्या चाहती है? rld वही चाहती है जो देश की जनता चाहती है। हर इंसान जानना चाहता है, जो पढ़ा लिखा शिक्षित नागरिक है वो भी जानना चाहता है कि आखिर अडानी जी के साथ ऐसा क्या हुआ। ये अडानी नहीं गिर रहे हैं, ये बात है कि हमारे देश की भी साख जुड़ती है। आपने ऐसे क्यों, सरकार ने कहीं ना कहीं तो उस कंपनी को और उस बिजनेस हाउस को फेवर किया होगा, तभी इतनी बड़ी बात है, वरना रिपोर्ट्स आती रहती जाती रहती हैं। यदि उस रिपोर्ट में कोई सच्चाई नहीं थी तो शेयर नहीं गिरना चाहिए था। दूसरा, अगर मैं आपसे एक बात कहूँ तो अमेरिका के अंदर एक लॉ है कि आप किसी भी कंपनी के ऊपर इस तरीके से झूठा आरोप नहीं लगा सकते हैं। तो अगर अडानी समूह ये कह रहा है कि ये झूठा आरोप है तो उनको जाना चाहिए और उस मुल्क अमेरिका के अंदर एक केस कर देना चाहिए। तो जितना उनका लॉस हुआ उसका तीन गुना कंपनसेशन वहाँ की अदालत उनको उस कंपनी से दिलवाएगी। तो ये कहीं ना कहीं सरकार और उस बिजनेस हाउस में आपस में संलिप्तता है, तभी ये स्थिति पैदा हुई है। सरकार को चाहिए यदि आप पाक साफ हैं तो जनता के समक्ष एक श्वेत पत्र जारी करिए और निष्पक्ष रूप से उस चीज़ को आगे बढ़ने दीजिए। आज क्यों सारी राजनीतिक दल हो या आवाम हो, सबके बीच में यह अविश्वास क्यों पैदा हुआ है कि इस तरीके से भारतवर्ष के अंदर किसी भी बिजनेस हाउस ने प्रोग्रेस नहीं की है जैसे उसने की है। और उस बिजनेस हाउस का और भारतीय जनता पार्टी का आपस में संबंध काफ़ी समय से हर राजनीतिक गलियारे में चर्चा का विषय रहा है। और यदि ये सत्य नहीं है तो इसका खंडन बहुत पहले किया जाना चाहिए था। कथनी और करनी में अंतर दिखना चाहिए। आप कहते कुछ हैं, करते कुछ हैं। सभी को पता है कि आप उस उन अडानी और अंबानी क्यों सारे राजनीतिक दल ही चिल्ला रहे हैं और कह रहे हैं, उसके बाद भी आपकी तरफ से कोई सफाई नहीं आती है। तो मुझे लगता है कि सरकार को अति, अति जितना भी शीघ्रता से वो करना चाहिए, क्योंकि एलआईसी और एसबीआई दो भारत के सबसे बड़े समूह हैं, जिनमें अडानी समूह की हिस्सेदारी हो चुकी है, वो उसमें घुस चुके हैं। उनका पतन हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था पे एक बहुत बड़ा चोट लगाएगा और बहुत छोटे छोटे लोगों का उसमें निवेश है। लोगों ने अपने एलआईसी और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की जो साख भारत के आम आवाम के अंदर है, उस पर यदि बट्टा लगा तो मुझे लगता है कि हिंदुस्तान में एक नया आर्थिक संकट खड़ा हो जाएगा। तो इससे पहले कि वो समय आए और सर और हिंदुस्तान के लोगों का आर्थिक जीवन में कोई इम्पैक्ट पड़े, सरकार को इस पर तुरंत कार्रवाई करते हुए कोई ठोस कदम उठाना चाहिए।
उत्तर प्रदेश में 10 से 12 फरवरी को ग्लोबल इन्वेस्टर समिट होनी है, उसके बाद जी ट्वेंटी का आयोजन भी उत्तर प्रदेश में हो रहा है। इस समिट में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने एक बड़ा लक्ष्य रखा है ताकि विदेशी निवेशक आएँ, यहाँ निवेश करें और यहाँ पे रोजगार पैदा हो। तो जीआईएस और जी ट्वेंटी को लेकर आप क्या कहेंगे?
नहीं, ये पहले भी इन्वेस्टर समिट हुई थी, लेकिन मुख्यमंत्री जी आज तक नहीं बता पाए कि धरातल पर क्या हुआ। सड़कें रंग देने से, लाइटें लगा देने से और बड़े बड़े होर्डिंग और प्रचार बैनर करने से धरातल पर बदलाव नहीं होता है। जब पिछली बार समिट हुई थी तब क्या हुआ, आपको मैं ज़्यादा नहीं कहूँगा, लेकिन यह है कि स्ट्रीट लाइट तक के घोटाले सामने आ गए थे। तो सरकार को समिट करके और अपनी पीठ थपथपाने की बजाय धरातल पर दिखाना चाहिए कि इतना रोजगार हुआ। मुख्यमंत्री जी से पूछा जाता है, बता नहीं पाते हैं कितना रोजगार मिला, कहाँ निवेश हुआ, कागज़ पे हुआ या ज़मीन पे भी हुआ, कौन सी कंपनी चलने लगी, कौन सी इंडस्ट्रीज़ उत्तर प्रदेश में कहाँ लग गई, कहीं कुछ दिखाई नहीं देता है। तो ये तो ये है कि सिर्फ आई वॉश है कि पब्लिक को दिग्भ्रमित करते रहिए कि हम कुछ कर रहे हैं, हम कुछ कर रहे हैं, और यथार्थ में हो कुछ नहीं।
टीम RLD के राष्ट्रीय संयोजक Anupam Mishra जी, जिन्होंने तमाम तरह के आरोप सरकार पर लगाए कि जीआईएस जो है वो सिर्फ कागजों में जो है इन्वेस्टमेंट आ रहे हैं, लेकिन धरातल स्तर पर कोई काम नहीं हो रहा है। वहीं किसानों के मुद्दे पर बड़ी बात करते हुए उन्होंने कहा कि सरकार अभी तक एमएसपी तय नहीं कर पा रही है और लगातार किसानों की ये फसलों की हानि हो या फिर एमएसपी की बात हो, किसान इससे लगातार त्रस्त रह रहे हैं। वीडियो जर्नलिस्ट सुधीर के साथ मैं विवेक शाही, prime TV lucknow.
इस खबर में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।